हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे tomato प्याज वाला चिकन। इस रेसिपी में हम प्याज और टमाटर को कुकर में गलाकर बनाएंगे। आपने चिकन की तो बहुत सी डिश बनाई होगी और खाई होगी। एक बार आप प्याज tomato वाला चिकन बनाकर देखिए। ये थोड़ी सी मुख्तलिफ़ डिश है और ग्रेवी का टेस्ट भी डिफरेंट होगा, लेकिन लाजवाब बनकर तैयार होगा और बहुत ही लजीज ये बनता है। एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चले जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि हम ये प्याज टमाटर वाला चिकन किस तरीके से बनाते हैं। जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें प्याज को उबालना है। तो थोड़ा सा तेल डालकर हमने चार बड़े साइज़ के प्याज को यहाँ पर कट करके रखा हुआ था, वो हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर इसमें हमें चार बड़े साइज़ के टमाटर भी इसमें ऐड करना है और वो भी हम इसमें डाल देंगे। थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ हैं, वो हम डाल देंगे। दस से बारह लहसुन की कलियाँ लेनी है और इसमें एक टीस्पून इसमें हमें नमक ऐड करना है। और इसको तीन से चार मिनट तक भूनने के बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे और एक कप इसमें पानी डालेंगे और कुकर की लीड लगा देंगे और दो तीन सीटी लगाएंगे ताकि हमारा प्याज गल जाए। प्याज गलाने से प्याज की मिठास ख़त्म हो जाती है। और यहाँ पर हमने एक किलोग्राम चिकन ले लिया है, इसको खूब अच्छी तरीके से धो लिया है। तो चले जल्दी से वीडियो को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक कप मैंने सरसों का तेल लिया, आप रिफाइन ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन हम लोग सरसों के तेल में चिकन बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा खड़े मसाले डालेंगे, लौंग, इलायची, जीरा और एक तेज़पात। और यहाँ पर मैंने हरी चटनी बना के रखी हुई थी, आ, उसका पेस्ट मैंने बना के रेडी करके रखा हुआ था, वो अब इसमें डाल देंगे। दो टीस्पून टेस्ट के मुताबिक आप इसमें ऐड करिए। दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और दोनों को खूब अच्छी तरीके से हमें भूनना है। दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको भूनेंगे ताकि खूब अच्छी तरीके से भून जाए, इसका कच्चा स्मेल ख़त्म हो जाए। और इसमें हमें शामिल कर देना है चिकन और चिकन को खूब अच्छी तरीके से इसको हमें भूनना है। सारा चिकन हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको भूनना है ताकि जो हमारा चिकन पिंक कलर का दिख रहा है वाइट कलर का दिखने लगे। तो खूब अच्छी तरीके से हमें इसकी भुनाई करना है। जितना ज़्यादा हम इसको भूनेंगे उतना ही अच्छा चिकन का टेस्ट आएगा। तो जब भी आपको चिकन बनाना हो तो चिकन को खूब अच्छी तरीके से भुनाई करें ताकि हमारा चिकन में बहुत ही अच्छा टेस्ट आए। तो यहाँ पर हमने चिकन ऐड कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा थोड़ा वाइट कलर का दिखने लगा है और खूब अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करना है। तो यहाँ पर हमें मीडियम फ्लेम पर इसकी भुनाई करना है। चार से पाँच मिनट तक जब इसकी हम भुनाई कर लेंगे तो जो चिकन ने अपना पानी छोड़ा है उसको भी हमें ड्राई कर लेना है। तो खूब अच्छी तरीके से इसको हमने भुनाई कर लिया है और चिकन ने जो अपना पानी छोड़ा है उसको भी हमें ड्राई करना है। तो इस रेसिपी को आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही आसान मेथड है, इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है। बस हल्के फुल्के मसालों से हम ये रेसिपी बना के तैयार करेंगे। इस पॉइंट में थोड़ा सा आप इसमें नमक भी ऐड कर दें ताकि हमारे चिकन में नमक ऐड हो जाए।
खूब अच्छी तरीके से उसका टेस्ट आ जाए नमक का। खूब अच्छी तरीके से इसको हमने भून लिया है और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो मैंने प्याज और टमाटर को गलाने के लिए रखा था, तीन चार सीटी हमने लगाया और खूब अच्छी तरीके से ये गल गया है। और इसको हम चमचे से खूब अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। इसको हमें मिक्सी के जार में पीसना नहीं है, बस इसी तरीके से इसमें शामिल करना है। तो यहाँ पर हमने चिकन को भी खूब अच्छी तरीके से भून लिया है और जो प्याज गला के रखा हुआ था वो हम इसमें शामिल कर देंगे। सारा प्याज हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और खूब अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। प्याज को जब हम कुकर में गलाते हैं तो प्याज में जो मिठास होती है वो ख़त्म हो जाती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बार इस मेथड से आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें, ये चिकन बनाएँ, बहुत ही लाजवाब बनेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो खूब अच्छी तरीके से इसको मिक्स करने के बाद थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर इसको हमें भूनना है। जो प्याज ने जो पानी छोड़ा है वो भी हमें इसमें सुखाना है। तो यहाँ पर कुछ मसाले हमने ऐड किए हैं। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून इसमें धनिया पाउडर, एक टीस्पून यहाँ पर हमें कुटा हुआ भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करना है और इसको खूब अच्छी तरीके से मिक्स करना है। बस इन्हीं मसालों के साथ ये हम चिकन बना के रेडी करेंगे। बस थोड़े से हल्के फुल्के मसालों से ही हमारा चिकन बन के रेडी हो जाता है और इसमें ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है और टेस्ट भी एकदम लाजवाब होता है। बहुत ही चटपटा ये हमारा चिकन बन के तैयार होता है। इसमें हमें काली मिर्च और हरी मिर्च का इस्तेमाल करना है, लाल मिर्च का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। ये बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार होगा और खूब अच्छी तरीके से हमने यहाँ पर इसको भून लिया है। टोटल इसको भूनने में हमने 10 से 15 मिनट लग चुके हैं और खूब अच्छी तरीके से जब इसकी भुनाई हो जाती है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पर आप इसमें ग्रेवी भी लगा सकते हैं या फिर इसको इसी तरीके से सूखा भी खा सकते हैं। ये ऐसे ही देखने में बहुत ही शानदार लगता है। और इस पॉइंट पे आप इसमें नमक भी चेक कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा कम लगे तो इसमें थोड़ा सा और नमक ऐड कर दीजिए। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर ग्रेवी लगाना है तो एक कप इसमें हम गर्म पानी थोड़ा सा डालेंगे और इसको खूब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें ढक के चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से पका लेना है ताकि हमारा जो पानी है वो भी अच्छी तरीके से पक जाए और तेल भी ऊपर आ जाए। और चिकन को गलाना भी है तो हमने फ्राई चिकन को किया था तो चिकन हमारा खूब अच्छी तरीके से गल गया था और यहाँ पर ढक के हमने इसको पका लिया है तो और भी अच्छी तरीके से हमारा चिकन गल चुका है। थोड़ा सा धनिया पत्ती इसमें ऐड कर देंगे और ये सर्व करने के लिए हमारा चिकन रेडी है। और इन्हीं आसान रेसिपी के साथ और आसान सी INGREDIENTS के साथ आप इस रेसिपी को मटन में भी बना सकते हैं और बड़े के गोश्त में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इस रेसिपी को चिकन में बनाया है। ये बहुत ही आसानी से बन जाती है।
तो आप
देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस यह हमारा चिकन बनके तैयार हुआ है। आप जिसको भी खिलाएंगे वो आपके दीवाने हो जाएंगे और इसको बनाना भी बेहद आसान है। और ये बहुत ही हल्के फुल्के मसालों से ये रेसिपी बनके तैयार हो सकती है। आप इसको मटन में बनाना चाहते हैं तो मटन में भी बना सकते हैं और आप जिसको खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। तो इस रेसिपी को आप सर्व करें, इसको पराठों के साथ खाएं या फिर पुलाव के साथ खाएं, बहुत ही बेहतरीन लगती है। तो ट्राई करें ये रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और फैमिली फ्रेंड में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी कोई भी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं हमेशा की तरह एक नई रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए और मुझे सपोर्ट करिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।